इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ब्याज कैसे निकाला जाता है। इस प्रकार के प्रश्न का प्रयोग हमारे दैनिक जीवन में भी होता है। जब भी हम किसी से उधार लेते हैं या फिर हम किसी को उधार देते हैं तो हमें उसका हिसाब करना होता है कि उससे कितना रुपया लेना है या कितना रुपया देना है। तो इस प्रकार का जो भी प्रश्न होता है, वह उसको कैसे सॉल्व किया जाता है, यही इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ पर प्रश्न है कि बारह हजार रुपया का पाँच प्रतिशत ब्याज की दर से चार साल का ब्याज कितना होगा। यहाँ पर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति बारह हजार रुपया लिया है और कितना ब्याज पर लिया है तो पाँच परसेंट का ब्याज पर लिया है और कितने दिन के लिया है तो चार साल के लिए लिया है। अब हमें बताना है कि उसका ब्याज कितना होगा, वह व्यक्ति कितना रुपया देगा। तो देखिए, इसको मैं जो सबसे आसान तरीका है ना सॉल्व करने का, वो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से और अंत तक जरूर देखिएगा। तो देखिए, हमें सबसे पहले क्या करना है, यह बारह हजार है ना, इसका हमें पहले पाँच परसेंट निकालना है। जी हाँ, सबसे पहला काम क्या करना है, जो यह पैसा है इसका हमें जितना परसेंट का ब्याज है वो निकालना है पहले। तो हम इसका पहले पाँच परसेंट निकालते हैं। तो देखिए, बारह हजार का पाँच परसेंट कैसे निकालेंगे, पहले हम लिखते हैं बारह हजार, फिर गुणा में करके हम पाँच लिखेंगे। और परसेंट का मतलब जानते हैं क्या होता है, परसेंट का मतलब होता है भागा सौ। जी हाँ, कभी भी यदि परसेंट निकालना होगा तो उसका मतलब होता है भागा सौ। आप चुपचाप आंख बंद करके सौ से उसमें भाग दे दीजिएगा। देखिए, जैसे कि मान लीजिए पच्चीस परसेंट का मतलब क्या हुआ, आप बताइए, तो इसका मतलब हुआ पच्चीस बाटा में सौ। उसी तरह से पाँच परसेंट का मतलब हुआ पाँच बाटा में सौ। तो इतना आप लोगों को क्लियर हो गया कि परसेंट का मतलब क्या होता है, भागा सौ। सिंपल इतना समझिए, ठीक। अब देखिए, जो जो कटेगा उसको कटाइए। तो यहाँ पर दो गो जीरो है और यहाँ पर भी दो गो जीरो है, कट गया। अब ऊपर में बचा है एक सौ बीस और यहाँ पर बचा है पाँच, इन दोनों को आपस में हम गुणा करा देते हैं। तो एक सौ बीस गुणे पाँच बराबर कितना आएगा, तो देखिए बारह पाँचे साठ होता है और एगो जीरो यह भी हो जाएगा, यानी कि यह आया छः सौ रुपया। यह जो निकल कर आया है ना छः सौ रुपया, यह बारह हजार का एक महीना का केवल सूद हुआ। अब देखिए, हमें कितने साल का सूद देना है, चार साल का सूद देना है और साथ में ब्याज भी देना है। तो आप बताइए, चार साल में कितना महीना होता है, तो चार साल में बारह महीना होता है। तो हम पहले क्या करते हैं, बारह गुणे चार कर देते हैं। इसका मान क्या है, इसका मान आया अड़तालीस। तो यहाँ पर देखिए, चूंकि एक महीना का सूद लगता है कितना? छः सौ रुपया। इसलिए अड़तालीस महीना का कितना लगेगा? यह लगेगा छः सौ गुणे अड़तालीस। इसको आप आपस में गुणा करा दीजिए। तो देखिए इसको हम गुणा कैसे कराएंगे। छः का पहाड़ा आठ बार पढ़िए तो आठ छक्का अड़तालीस होगा, अड़तालीस का आठ हासिल चार। फिर छः का पहाड़ा चार बार पढ़िए तो छः छः दूनी बारह, छः अठारह सौ चौके चौबीस और चार गो हासिल है, चौबीस पहले पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस हो जाएगा ना। यह यह हो गया अट्ठाईस और यह दो गो जीरो है तो यहाँ पर जुट जाएगा। तो यह हो गया अट्ठाईस हज़ार आठ सौ। देख लीजिए कितना अधिक सूद हो गया इसका, और इतना बारह हज़ार साथ में और भी देना है। यह तो केवल सूद हुआ अट्ठाईस हज़ार आठ सौ, इसमें इसको भी ऐड कीजिए जो बारह हज़ार हमने रुपया लिया था या दिया था, इसको भी जब हम ऐड कर देते हैं यह बारह हज़ार, तो अब देखिए कितना हुआ। यह यह जीरो, यह जीरो, आठ में जीरो जुड़ेगा तो आठ होगा, और आठ दो दस का जीरो और दो एक तीन एक चार, यह कितना हो गया? चालीस हज़ार आठ सौ हो गया। तो इस तरह से किसी भी पैसे का ब्याज निकाला जाता है।